नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। राष्ट्रहित में शिक्षा, this is Dheeraj Dwivedi from GURUJI WORLD। दोस्तों आज की है वीडियो hindi pedagogy के नाम रहेगी। क्वेश्चंस की श्रृंखला कुछ ऐसी है जिसमें हम 12 से 15 प्रश्न करेंगे, क्योंकि हिंदी का कोई भी कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन, ग्रामर का क्वेश्चन नहीं होगा। ctet एग्जाम के पहले यह वीडियो कारगर साबित नहीं, बहुत ही जबरदस्त साबित होगी। उम्मीद के साथ पेडागोजी के क्वेश्चंस देखकर जाइएगा और पेपर को टॉप ट्रेंडिंग लिस्ट में आने की कोशिश करिएगा। पहला क्वेश्चन बिना यहां पर रुकावट के, बहुभाषिकता हमारी पहचान भी है और हमारी डॉट डॉट व डॉट डॉट का अभिन्न अंग है। यानी इस डॉट डॉट में, यानी पहले वाले खाली स्थान में और दूसरे वाले खाली स्थान में क्या भरा जाएगा। अगर देखा जाए कि बहुभाषिकता, यानी अगर हम बात करें भारत कैसा है, बहुभाषिकता वाला राष्ट्र है। अगर हम देखें यहां पर संस्कृति होगा, चुनौतियां होगा, सभ्यता संस्कृति होगा, सभ्यता साहित्य या फिर संस्कृति साहित्य। तो देखिए दोस्तों, अगर बहुभाषिकता हमारी पहचान भी है और हमारी सभ्यता व संस्कृति होता है, कभी भी संस्कृति व साहित्य और संस्कृति चुनौती नहीं होता है, सभ्यता व संस्कृति के साथ जाएगा तो आंसर भी दूसरे के साथ लॉक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, प्राथमिक स्तर की पाठ्य पुस्तक में कार्टून, भाषण, विज्ञापन आदि बच्चों के भाषा क्षमता विकास में कैसे होते, जो आपके आ, कोष्टक में छपे होते हैं। कार्टून की बात करें, कुछ विज्ञापन होते हैं, अगर हम बात करें भाषण होते हैं, तो उनका जो क्वेट्स होता है, आप देखते होंगे पुस्तक के पीछे वाले पृष्ठ पर एक्सरसाइज के मध्य में या कोने में छाप देते हैं ऊपर, तो ये क्या है? ये बच्चे के भाषा क्षमता विकास में सहायक है या बाधक है, अनुपयोगी है या निरर्थक है? तो मैं आसानी से कह सकता हूं कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो सहायक है, क्योंकि भाषा क्षमता के विकास में डेवलपमेंट, जब लैंग्वेज डेवलपमेंट की बात करते हैं तो बच्चा हर चीज को अपने एनवायरनमेंट में सीखता है, साथ ही साथ किताबों के माध्यम से ही सारी चीजें कोशिश करता है सीखने के लिए। तो आंसर किसके साथ जाएगा? पॉजिटिव में हमेशा सोचना है, पेडागोजी कभी भी निगेटिव नहीं सोचना है, इसलिए याद रखिएगा, क्योंकि अगर हम देखें तो उसमें एक बाधित आंसर भी दिया था, बाधित कैसा अगर लगा देते तो कहीं ना कहीं आप कहते नकारात्मक है, तो वहां पर अगर आप बाधित लगाते तो निगेटिव आप सोच गए तो आंसर पूरी तरीके से सत्यानाश हो जाता। क्वेश्चन नंबर थर्ड, पांचवी कक्षा की सुहानी, ये क्वेश्चन आया हुआ है पिछली बार। पांचवी कक्षा की सुहानी पांचों, किन्हें, आंखें, दोनों आदि शब्द लिखती है। आप सुहानी के लेखन क्षमता के बारे में क्या कहेंगे? मतलब इस शब्द की बात करें, इसमें जो सुहानी एक लड़की है, एक बच्ची है, इसमें पांचों एक अक्षर है, एक शब्द है, किन्हें एक शब्द है, आंखें, ये दोनों इस तरीके के शब्द लिखती है। आप इसके बारे में क्या सोचते हो? वह अनुनासिक चिन्ह के नियम का अति सामान्यीकरण कर रही है, वह अनुनासिक चिन्हों का प्रयोग बिल्कुल नहीं कर रही है, जानती ही नहीं है, वह अनुनासिक चिन्हों के प्रयोग प्रति सजग है, वह अन्य अनुनासिक की बात करें लापरवाह है। तो पहले तो मुझे निगेटिव आंसर काट देना है। लापरवाह कैसा है, निगेटिव आंसर है, काट दिया।
नहीं जानती है तो निगेटिव आंसर है, काट दिया। अब मेरे पास यहाँ पर सजग है और मेरे पास सामान्यकरण है, तो जो बच्चे ऑप्शन नंबर फर्स्ट दे रहे हैं बिल्कुल सही है, क्योंकि देखिए सजग का मतलब होता है यहाँ पर निगेटिव सेंस में थोड़ा सा लग जाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं डर की बात आ जा रही है। मैं आसानी से कह सकता हूँ कि अनुनासिक चिन्ह का प्रयोग, ये क्या है, इसमें बिंदी रखी है और ये अनुनासिक अनुस्वार की बात होती है जहां पर हम अयोगवाह का यूज करते हैं, तो वहां पर सामान्यकरण कर रहे कि सीखने की कोशिश कर रहे कि चीजें बिल्कुल एक जैसी हैं, ऐसे ही उसने जो है पांचों की बात करी है, इसमें भी लगा है किन्हें आंखें, ये देखिए आप सभी जानते हो है ना, तो सिंपल सी बात है, ऑप्शन नंबर जाएगा फर्स्ट के साथ। चलिए आगे हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। विद्यालय में भाषा शिक्षण के लिए कोई कार्यक्रम शुरू करते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या है? बच्चे की पठन क्षमता को पहचानना, बच्चे की लिखित क्षमता को पहचानना। यहाँ पर अगर हम बात करें, बच्चा ही लिखना है यहाँ पर, बच्चे की सहज भाषाई क्षमता को पहचानना या बच्चे की सहज मौखिक अभिव्यक्ति को पहचानना। अच्छा, कार्यक्रम शुरू करना है, कार्यक्रम में बच्चे को यहाँ पर रखना है, आपको अवसर देना है जिससे जो है बच्चे भी यहाँ पर शामिल हो सकें चर्चाओं में। अच्छा, यहाँ पर अगर बात करें कि बच्चे की क्षमता को हम पठन क्षमता को, कैपेसिटी को पहचानेंगे या लिखने वाली को, या भाषाई को, या फिर मौखिक अभिव्यक्ति को, तो मैं आसानी से कह सकता हूँ जो बच्चे ऑप्शन नंबर डी मार रहे हैं उनके साथ साथ यहाँ ऑप्शन नंबर थ्री वाले भी बच्चे हैं। देखिएगा ctet आंसर की हमेशा याद रखिएगा कि बच्चे की सहज भाषाई क्षमता, मौखिक अभिव्यक्ति नहीं, यानी सहज भाषाई क्षमता का मतलब यह है कि बच्चा अपने एनवायरनमेंट में जो चीज़ें सीखा है उसकी कैपेसिटी किस स्तर की है, क्या आयु वर्ग है बच्चे का, और अगर वो कार्यक्रम में हिस्सा ले रहा है, शुरू कर रहा है, तो उसकी क्षमता क्या है जिससे इस कार्यक्रम में बैलेंस बनाया जा सके। आंसर किसके साथ जाएगा? आंसर जाएगा थ्री के साथ। क्लियर हुआ? चलिए बात करें क्वेश्चन नंबर फाइव पर। कई बार बच्चे जब स्कूल आते हैं तो या भाषाओं को, मतलब समझ रहे ना, कई बार बच्चे स्कूल आते हैं तो या भाषाओं को और डॉट डॉट और बोलने से लैस होते हैं। मतलब भाषाओं के साथ साथ बोलने के साथ साथ किससे और लैस होते हैं। लैस का मतलब होता है जो बच्चे लेकर आते हैं घर से, घर की बोली लेकर आएंगे, जो उनके एनवायरनमेंट में भाषा चल रही है, ठीक है ना। मदर टंग कहते हैं जिसको हम मदर लैंग्वेज कहते हैं, मातृभूमि भाषा कहते हैं। भाषाओं के साथ साथ बोलने की बात करें, बोलने की कला होती है क्योंकि बच्चे को माँ ने और परिवार ने पहले से सिखाया होगा। मैं आसानी से कह सकता हूँ जो समझने की बात है ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा, क्योंकि समझने से लैस होते हैं। समझना और बोलना बच्चों को पहले से ही आता है, क्योंकि बच्चे का जो डेवलपमेंट होता है वो कहीं ना कहीं जन्म से ही स्टार्ट हो जाता है, उसके पेट से ही स्टार्ट हो जाता है, और कहीं ना कहीं ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा सटीक बैठेगा। नेक्स्ट वन की बात करें, निम्नलिखित में से किसके अभाव में हम पढ़ नहीं सकते? तो हम अगर बात करें हिंदी में पेडागोजी में जबरदस्त क्वेश्चन है, संयुक्ताक्षरों की पहचान, लिपि से परिचय, बारह खड़ी से परिचय या फिर वर्णमाला की क्रमबद्धता का ज्ञान। तो मैं कह सकता हूं कि अभाव अगर होगा तो हम संयुक्त अक्षर की बात करेंगे तो संयुक्त अक्षर में हम यहाँ पर तीन तरीके से होते हैं, छत्रज्ञा की बात करें तो चार तरीके के होते हैं। तो इनकी बात करेंगे तो इनसे तो हम पढ़ भी सकते हैं ना, क्योंकि इनका देखा जाए तो हम कहीं ना कहीं इनका कम यूज़ करते हैं। लिपि से परिचय अगर होगा तो कहीं ना कहीं लिपि अगर होगी तो भाषा होगी। बारह खड़ी के से परिचय से हमारा पढ़ने में दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर वर्णमाला की क्रमबद्धता का ज्ञान अगर नहीं है तो मुझे नहीं पता होगा कि मुझे क्या पढ़ना चाहिए। अगर मेरे सामने कमल लिखा है तो मुझे नहीं पता होगा कि अक्षर क्या है और उसका क्रम क्या है और किस तरीके से वो उच्चारित होगा। आंसर जाएगा फर्स्ट किसके साथ? डी के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, भाषा और विचारों के संबंध की चर्चा में अग्रणी क्या है? अगर हम बात करें भाषा और विचार के संबंध में, कौन ऐसा मनोवैज्ञानिक है जो अग्रणी है? वाइगोत्स्की है, पियाजे है, स्किनर है या फिर चामस्की है। अगर हम बात करें इस क्वेश्चन की तो हम कह सकते हैं आसानी से कि भाषा और विचार के संबंध में अग्रणी की बात करें, जो वाइगोत्स्की की बात आती है तो बिल्कुल राइट आंसर जाएगा, क्योंकि भाषा में चामस्की के बाद वाइगोत्स्की का दूसरा नाम आता है। चामस्की जाने जाते हैं भाषा विकास के जनक के तौर पर एक कह सकते हो, लेकिन माने नहीं जाते हैं, क्योंकि भाषा संबंधी जो डेवलपमेंट है वो बाइगो चामस्की ने सबसे ज़्यादा किया है। चामस्की के बाद आपको वाइगोत्स्की को मारना पड़ेगा जब भाषा और विचार के बीच में बात आएगी। क्लियर हुआ? याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट हम देख रहे हैं कि सिद्धार्थ की मां ने अपने परिवार के सदस्यों से अनुरोध किया कि वे एक ही घर में भाषा का प्रयोग करें, जिससे कि सिद्धार्थ का भाषाई विकास ठीक से हो सके। उनके बारे में आप क्या कहेंगे? अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चंस पहली बार आ चुका है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, same to same question Siddharth से ही पूछा जाता है और उसकी माँ, माँ से पूछा जाता है। यानी अगर हम बात करें जो घर के सदस्यों को वार्निंग कर रही है सिद्धार्थ की माँ कि बच्चे की बात कर रही है, यानी सिद्धार्थ एक बच्चा है और सिद्धार्थ की माँ कह रही है अपने परिवार के लोगों से कि भाषा का जो प्रयोग है वो एक ही भाषा का प्रयोग करें। वह भाषा अर्जन के सिद्धांतों की गहरी समझ रखती है। वह सिद्धार्थ को समृद्ध भाषिक परिवेश से वंचित कर रही है। वह सिद्धार्थ के भाषिक परिवेश में किसी प्रकार का अवरोध नहीं चाहती। वह सिद्धार्थ के भाषाई विकास के लिए विशेष प्रयास कर रही है। अब देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर जाएगा, वंचित करना एक निगेटिव सेंस है। हमारे पास option number A, option number C, option number D है। जो बच्चे ऑप्शन नंबर सी लगा रहे हैं बताना चाहेंगे बिल्कुल सही है, क्योंकि यार देखिएगा किसी प्रकार का अवरोध अवरोध नहीं चाहती, वो पहले से ही यहाँ पर वार्न कर रही है परिवार के सदस्यों को कि जो भी है हमें नहीं पता कि भैया सिद्धार्थ के भाषा में कोई अवरोध नहीं होना चाहिए और भाषा घर में एक ही एक प्रयोग होनी चाहिए जिससे बच्चे में कोई समस्या ना आए। चलिए आगे बात करें क्वेश्चन नंबर नाइन। प्राथमिक स्तर पर भाषा का विकास। प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है कि बच्चे शब्दों को जोड़ जोड़कर वाक्य पढ़ सकें, लिखी छपी सामग्री का अर्थ समझ सकें, लिखी सभी छपी सामग्री को बोल बोल कर पढ़ सकें या अक्षरों को जोड़ जोड़ कर पढ़ सकें। तो मैं आसानी से कह सकता हूं कि प्राथमिक स्तर के बच्चे हैं, बच्चे छोटे हैं, भाषा शिक्षण के संदर्भ में सर्वाधिक जो बच्चा यहाँ पर महत्वपूर्ण कथन रिलेट करेगा वो कहीं ना कहीं मैं आंसर किसके साथ, बी के साथ, क्योंकि भैया लिखी छपी सामग्री का अर्थ समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। पढ़ना इतना नहीं, क्योंकि अगर पढ़ लेते हैं तो वो रटने की बात हो जाएगी, अगर पढ़कर समझ लेते हैं तो जबरदस्त है, क्या ही कहना। तो आंसर किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ। अर्थ समझना बहुत जरूरी है, इसलिए बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, प्राथमिक स्तर पर लेखन क्षमता के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? अगर लेखन क्षमता को हमें कैपेसिटी यहाँ पर बच्चे की लेखन क्षमता को बढ़ाना है तो मुझे सुलेख लिखवानी होगी, मुझे वर्तनी पर यहाँ पर जो है विचार करना होगा, मौलिक विचार करना होगा, या श्रुत लेख पर हमें यहाँ पर पूरी तरीके से फोकस करना होगा। तो प्राथमिक स्तर का बच्चा है, लेखन क्षमता के संदर्भ में महत्वपूर्ण की जब बात आती है तो बच्चे मौलिक विचार और श्रुतलेख की बात करते हैं। तो मैंने आप सभी को बताया कि मौलिक विचार सबसे ज़बरदस्त होगा, क्योंकि उसके मौलिक विचार अपने आप में क्या है, किस तरीके से वो अपने एनवायरनमेंट में इन विचारों को प्रस्तुत करता है। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, YouTube Guruji world exam study आपके राष्ट्रहित में बात करता है, जिससे आपका परिवार यही कामना करता है कि आप एक शिक्षक और शिक्षिका बने। हम किसी दूसरी वैकेंसीज पर यहाँ पर फोकस नहीं करते हैं, यह आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये 10 क्वेश्चन आपके लिए थे और उम्मीद करते हैं कि 10 क्वेश्चन ही केवल कराएंगे। हम छोटे-छोटे मंडल्स में बांटेंगे हर चीज़ को। सुबह 9 बजे, दोपहर 11 बजे, सुबह 9 बजे, सुबह 11 बजे, दोपहर 1 बजे, रात्रि 8 बजे, ये सारी क्लासेस आपके लिए समय-समय पर एक बेहतरीन कंटेंट प्रोवाइड करती हैं, वो भी लाइव क्लास के साथ ज़बरदस्त फिगर वाइज सारी समस्याओं का हल आपको मिलता है। नीचे आपको टेलीग्राम की लिंक होगी, टेलीग्राम से जुड़ जाएं। GURUJI WORLD EXAM STUDY में आने के लिए हर बहन, हर भाई, हर गृहिणी का दिल से आभार और एक सिलेक्शन लेकर आइएगा। हम भी उस मुस्कुराहट में शामिल हो लेंगे जिसमें आपके माता-पिता, आपका परिवार मुस्कुराता है। इंकलाब जिंदाबाद, आदाब, सत श्री अकाल, ताल ठोकर, जय महाकाल। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्तों के साथ पॉसिबल है तो शेयर भी कर देना। वंदे मातरम।